नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. शनिवार के दिन पड़ने वाली अमावस्या को शनि अमावस्या के नाम से जाना जाता है और इस बार फाल्गुन मास की अमावस्या तिथि शनिवार के दिन है। अब 13 मार्च 2021 शनिवार के दिन मनाई जाने वाली अमावस्या ये खास है। इस दिन शनिदेव की पूजा करने से साढ़े साती, ढैया और पितृदोष से भी मुक्ति मिलती है, शांति मिलती है। अगर हम ज्योतिष की माने तो शनि अमावस्या के दिन साढ़े साती ढैया से बचने के लिए कुछ विशेष प्रयोग भी किए जाते हैं। क्योंकि इस बार की अमावस्या 12 मार्च 2021 को दोपहर तीन बजकर चार मिनट से शुरू होगा और 13 मार्च को दोपहर तीन बजकर बावन मिनट पर समाप्त होगा। कौन सा उपाय करें कि जीवन में सुख समृद्धि बढ़ता चला जाए? सबसे पहली बात तो चूंकि शनिवार का दिन है तो सुबह जब आप सो के उठेंगे तो सबसे पहले घर के मुख्य दरवाजे पर पानी डाल दें। पहले तो चौखट में आपको थोड़ा थोड़ा डालना है, गंगा जल हो तो अति उत्तम, नहीं है तो प्लेन वाटर भी डाल सकते हैं, सादा पानी। और इसके बाद घर के मुख्य दरवाजे को जब आप सफाई करवाते हैं बाहर में तो पहले पानी डालें, फिर झाड़ू लगवाइए। हर दिन तो आप झाड़ू लगवा के सफाई करवाते होंगे ना, लेकिन इस तिथि के दिन ऐसा करें। इससे क्या होगा, जो भी निगेटिव एनर्जी होगी, अगर किसी ने कुछ किया होगा तो वापस से हट जाएगा। भगवान सूर्य को जल जरूर अर्पित करें, लेकिन जब जल अर्पित करें तो इसमें काला तिल एक चुटकी डालकर ही अर्पित कीजिएगा। इससे आपको तमाम जो आपके पितृदोष हैं, जीवन में कष्ट हैं, उनसे मुक्ति मिलती है। इस बार की अमावस्या बहुत ही शुभ संयोग के साथ आया है। अद्भुत, बहुत सारे दुर्लभ योग भी बन रहे हैं, उसके बारे में भी जानकारी देंगे। और इसके बाद अगर आपके घर के आसपास कहीं पीपल का पेड़ है तो एक लोटा जल अर्पित करने का कष्ट जरूर करें। कैसे करेंगे? देखिए, सुबह जब स्नान वगैरह कर लें, पहले भगवान सूर्य को जल अर्पित कीजिएगा, उसके बाद आप अपने पूजा घर में पूजा कर लें, फिर आप पीपल के पेड़ के पास जाइएगा। एक लोटा जल में एक चुटकी काला तिल जरूर डालें। और अगर आपके घर में कच्चा दूध है तो आधा चम्मच, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा। अगर सफ़ेद पुष्प है जिसमें गंध कम हो, यानी कम सुगंध वाली पुष्प लेना है आपको, ले लें, उसी लोटे में डाल दें। अब इसमें आप थोड़ा सा गुड़ या मिश्री डाल दें, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा। अब इस लोटे को लेकर आप प्रेम से चले जाएं पीपल के पेड़ के नीचे। और याद रखिए, अमावस्या तिथि है तो आपको पीपल का पेड़ को छूना नहीं है, जड़ में आपको जल अर्पित करना है। इसके बाद अगर नौकरी रोजगार में समस्या हो, जॉब प्राप्ति नहीं हो पा रही हो, तब एक काला धागा लेके जाइएगा और काला धागा को पीपल के पेड़ के किसी भी डाली में आप पत्ते उत्ते मत तोड़िएगा, आप धागा को लपेट कर सात गांठ लगा दें, अपनी मन्नत कहें, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, इस मंत्र का जप करें और फिर अपनी मन्नत कह के वापस घर चले आए। जीवन के जितने भी आपकी मन्नत होगी, सभी मन्नत पूरी हो जाएगी। वैसे तो इस अमावस्या तिथि के दिन शाम के समय पीपल के नीचे एक दिया जरूर जलाइएगा सरसों के तेल का, और इस दीपक में अगर उड़द के दो चार दाने डाल दीजिएगा तो सर्वोत्तम होगा। अगर उड़द के दाने ना हो, सरसों तेल का दिया होगा, रुई की बाती होगी। अगर उड़द के दाने ना हो तब काली मिर्च के दो दाने डालकर भी जला सकते हैं। राहु केतु की कुदृष्टि से भी शांति मिलती है। क्योंकि शनि अमावस्या के दिन एक छोटा सा प्रयोग किया जाता है। शनिदेव का सबसे प्रिय जो वृक्ष है वो है शमी का पौधा, और शमी का पत्ता अगर आप शिवलिंग पर अर्पित करें, पहले से तोड़ के रखिएगा, उस समय मत तोड़िएगा, तो शनिदेव के दोषों से मुक्ति मिल जाती है। शनिवार के दिन शाम के समय अगर शमी के पेड़ के नीचे एक दिया जला दें सरसों के तेल का, तो आपके जीवन में कभी किसी भी तरह के अवरोध नहीं आएगा, मुश्किलें परेशान नहीं करेगी। और ये दीपक आप आपके घर में है तो पौधा तो अच्छी बात, नहीं तो आप जहाँ भी पास के मंदिर में है वहीं जाकर जला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये तो बहुत सिंपल है, लेकिन इस दिन हनुमान जी की भी पूजा किए जाते हैं शनिवार के दिन, क्योंकि हनुमान जी के भक्तों पर शनिदेव की कृपा हमेशा बरसती है, वो कभी उन्हें परेशान नहीं करते। इसीलिए भक्तजन हर शनिवार के शनिवार सुंदर कांड का पाठ करते हैं, हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं, ताकि जीवन में किसी तरह का कोई दिक्कत महसूस ना हो, परेशानी आने के पहले समाप्त हो जाए। कैसे करेंगे पूजा? देखिए, अगर आप हनुमान जी की पूजा चूंकि आप घर में भी कर सकते हैं, तो लाल गुड़हल का पुष्प मिल जाए तो अति उत्तम होगा। आप चाहें तो उसका माला बना के पहन सक, पहना सकते हैं, शत्रु विरोधी शांत हो जाएंगे। अगर लाल गुड़हल पुष्प का ना मिले तो आप तुलसी के पत्तों का माला भी पहना सकते हैं हनुमान जी को, जीवन में कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। तो तुलसी का पत्तों का माला हालांकि मार्केट में रेडीमेड भी मिलता है, लेकिन आप खुद से भी बना सकते हैं। आप चाहें तो तुलसी के कुछ पत्ते तोड़ लें और पहले से तोड़ के रखिएगा, अमावस्या तिथि को मत तोड़िएगा। लाल धागे के सहारे इसको गूंथ के माला बना लें और हनुमान जी को पहना दे। अगर आप महिला हैं तो उनके चरणों में लाल पुष्प अर्पित कीजिएगा, जो पुरुष हैं हनुमान जी को छुएंगे, महिलाएं नहीं छुएंगी। अब ऐसा करने से शनिदेव प्रसन्न होते हैं। अब चूंकि हमने कहा कि शिव जी की भी पूजा करने का विशेष विधान है, इनके शिवलिंग के ऊपर शमी का पत्ता अर्पित करने का विधान है। ऐसा करने से आपके शनिदेव के पितृदोष, गुरु दोष, मातृदोष, जो भी दोष है वो सारे समाप्त हो जाते हैं, क्योंकि शमी का पत्ता एक ऐसा पत्ता है जो सबसे ज़्यादा महत्व रखता है।
वैसे शिवलिंग पर आप काला तिल डालकर भी अर्पित कर दें तो भी जीवन में शांति मिलती है, काल सर्प दोष से मुक्ति मिल जाती है। अगर राहु केतु ज़्यादा परेशान करे तो शिवलिंग पर आप दो लौंग अर्पित कर दीजिएगा या पांच लौंग भी कर सकते हैं, वैसे दो भी चलेगा। शिवलिंग के ऊपर रखिएगा और भगवान से प्रार्थना कीजिएगा कि राहु केतु की जो समस्या है, जो परेशानी है, वो शांत हो जाए, वो समाप्त हो जाए। तो भगवान शिव की आराधना करने से शनिदेव शुभ फल देते हैं। और अगर आप नियम पूर्वक शिव सहस्र नाम का पाठ करें या फिर पंचाक्षरी मंत्र नमः शिवाय का जप करें तो इससे भी उनके प्रकोप की जो भय है, जो बाधाएं हैं, वो समाप्त हो जाती है। तो ये तो बहुत सिंपल है, जिससे कि आपको इस शनिचरी अमावस्या के दिन शनिदेव को प्रसन्न कर पाएंगे और शुभ उत्तम फल भी मिलेगा। चूँकि पीपल के पेड़ में सभी देवताओं का वास होता है, इसीलिए शनिदेव के दुष्प्रभाव से बचने के लिए पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दिया जलाया जाता है। अब कभी-कभी क्या होता है, जीवन में बहुत परेशानी बढ़ जाती है, जीवन में लगता है जैसे बिन मांगे आपको परेशानी मिली है भर भर के। अब आप क्या करेंगे, एक तो रात में जब आपके घर में रोटी बने या दिन में भी बनाए तो उसको पहले ही निकाल दें। सबसे अंत वाला रोटी लीजिए, इस पर एक दो बूंद सरसों का तेल लगाइए, ज़्यादा नहीं लगाइएगा, ये नहीं कि चपूड़ के लगा दिए, वैसा मत कीजिएगा, एक दो बूंद लगाइए। अब इस रोटी पर थोड़ा सा गुड़ और काला तिल रख दें, अपने हाथों से कुत्ते के सामने डाल दें। अगर वो कुत्ता खा ले रोटी, गुड़ और तिल जो आपने डाल के दिया है, तो समझ लीजिए आपके ऊपर अब बरसेगी शनिदेव की कृपा, साढ़े साती और ढैया से मुक्ति मिलेगी, अब और कष्ट नहीं होंगे। इसके बाद एक छोटा सा प्रयोग कीजिएगा रात में सोने के पहले या शाम होने के बाद क्या करेंगे, दो साबुत लौंग अपने हाथ में ले लें। अब इसको लेकर आपके घर में जितने भी लोग हैं सबके सर से उल्टा तीन बार वार लें, उल्टे हाथ में लेकर। अब इसको अपने घर से उत्तर दिशा की तरफ बाहर में फेंक दें और पीछे मुड़कर मत देखिएगा। ये प्रयोग करने से धन की मुश्किलें दूर होती है, धन आने में जो रुकावटें हैं वो समाप्त हो जाती है। तो हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव, फिर मिलेंगे।